नमस्कार, आज हम कक्षा पहली की अंग्रेजी की मूल्यांकन वर्कशीट संख्या पाँच को हल करने के लिए दिए गए निर्देशों को पढ़ेंगे व समझेंगे। यह वर्कशीट प्रथम संस्था के सहयोग से तैयार की गई है। सबसे पहले हम इस वर्कशीट में दिए गए सीखने के प्रतिफलों को समझते हैं। सीखने के प्रतिफल इस प्रकार हैं। पोयम राइम को एक्शन के साथ सुनाते हैं। इस मूल्यांकन वर्कशीट में हम बच्चे को पोयम सुनाएँगे और इस प्रक्रिया से हम ये जानेंगे कि बच्चे में लय के साथ पढ़ने और याद करने का कौशल विकसित हुआ है या नहीं। अब हम इसमें दिए गए प्रश्न को पढ़ते हैं और समझते हैं कि इसमें क्या करवाना है। Say the given poem or any other poem with actions, मतलब दी गई कविता या अन्य कोई कविता को एक्शन के साथ सुनाएँ। इस मूल्यांकन वर्कशीट में इंग्लिश की एक poem a big fat hen दी गई है। बच्चे को यह पोयम एक्शन यानी पूरे हाव भाव के साथ सुनाए। कविता सुनाने के बाद बच्चे से उसी प्रकार कविता सुनाने को कहें। जितनी लाइन बच्चे सही बोलेंगे उसके अनुसार दिए गए खाने में सही का निशान लगाएँ। चार में से तीन सही होने पर बच्चे को इस स्तर पर मानेंगे। चार में से तीन सही नहीं होने पर हम ये मान लेंगे कि बच्चा इस स्तर पर नहीं है, उसे और अभ्यास की जरूरत है। उम्मीद है अब आपको समझ आ गया होगा कि यह मूल्यांकन वर्कशीट कैसे हल करवानी है। धन्यवाद।